Hi, good evening everyone. So again we are connected here with Nifty chart. So दोस्तों Nifty में क्या होने वाला है नेक्स्ट, उसके ऊपर डिस्कस करते हैं, देखते हैं आज मार्केट में क्या हुआ। सबसे पहले ज़रूरी बात जो कि फ्राइडे की कैंडल में दिखाई दी, पूरा बियरिश एंगल्फिंग, पूरा कैंडल को, वीरवार की कैंडल को बाजार ने पूरे तरीके से ढक लिया, जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था। पॉइंट इज, ये एक नेगेटिविटी दिखा रहा है, लेकिन जो आज बाजार में हुआ तो उसमें नेगेटिव क्या है वो चीज़ खोजने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले एक ज़रूरी चीज़ देखिए, मार्केट ने, Nifty ने लास्ट जो क्लोजिंग दिया था 24,530 दिया था और आज जो क्लोजिंग दिया है वो 24,509 दिया है। तो इसका क्या मतलब है, अब लोअर लो लग रहे हैं, राइट। सो लोअर लो होने की वजह से क्या रहेगा, मार्केट अब थोड़ा सा अंडर प्रेशर दिखाई देने लगा है। यानी कि अब मार्केट में एक मंत्रा आप फॉलो कर सकते हैं, वो है Sell On Rise का। देखिए दोस्तों, Sell On Rise का क्या मतलब है कि मार्केट जब भी दिन में कहीं बढ़त करती है डे लॉ से, तो वहाँ पे आप सेलिंग जमा सकते हैं। सो Sell On Rise अभी मार्केट में फिट बैठ रहा है, because the point is आज बाजार ऊपर भी गया, रिकवरी भी बहुत शानदार की, 24,350 के आसपास से बाजार ने रिकवरी दिखाया शानदार, और करीबन 200 पॉइंट Nifty ने जो है ढाई सौ, चौबीस हज़ार छः सौ के आसपास मार्केट लग चुका। सो दिन में 24,600 के आसपास लगने का मतलब 250 पॉइंट की तेजी Nifty में। और लेकिन जो गिरा, अ, मार्केट क्लोजिंग हुआ, मार्केट क्लोजिंग कंप्लीटली ये दिखाया मार्केट क्लोजिंग ने कि अभी थोड़ा सा मार्केट जो है वो अंडर प्रेशर है, सेलिंग में है, जिस वजह से क्या रहा, पिछली क्लोजिंग से बाजार नीचे क्लोजिंग देकर के बंद हुआ। तो ये नेगेटिव साइन बहुत ज़रूरी था मार्केट में, रीज़न बीइंग कि बाजार में मंदी कब आएगी, तो ये एक नेगेटिव साइन है जो कि बाजार में अभी थोड़ा दिखाई दे रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा लंबे समय के लिए बाजार में मंदी आ गई है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ओवरऑल बाजार में तेजी है। उसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है, आप ये देख ही सकते हैं कि जिस तरीके से ये चार्ट जो है फॉर्म हुआ हुआ है, तो ये तेजी इतनी जल्दी ख़त्म होने वाली नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। तो जब भी कुछ सेलिंग बाजार में अभी आएगा तो वो टेम्परेरी बेसिस पे सेलिंग रहेगा, कुछ एक 3-4% हो सकता है इंडेक्स में फॉल देखने को मिले। जैसा कि मैंने कुछ पुराने डेटास भी उठा के देखा कि कितना फॉल आया मार्केट में जब भी सेलिंग आई, तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आप, यहाँ पे सेलिंग आई थी पौने तीन परसेंट के लगभग सेलिंग दिया था मार्केट ने, राइट। और ये बात हम कर रहे हैं 24 मई के आसपास की। अभी उसके बाद अगर आप देखेंगे 24 मई से पहले जो सेलिंग आई थी बाजार में वो आई थी करीबन पौने चार परसेंट के आसपास, और ये कब आई थी, ये आई थी 8 मई के आसपास। उससे पहले अगर आप सेलिंग देखेंगे तो ये सेलिंग आई थी करीबन 4% के आसपास, और ये सेलिंग कब आई थी, अप्रैल मंथ में, 15 अप्रैल के आसपास।
और उससे पहले भी अगर आप सेलिंग देखेंगे तो करीबन करीबन आपको यही डाटा सेलिंग के मिलेंगे। देखिए पौने चार परसेंट का मंदा ये भी आया था तेरह मार्च को। सो हर महीने बाजार में गिरावट आई, तीन चार परसेंट की गिरावट आई, लेकिन बाजार ने उसके जो है डबल रिकवरी दिखाई बाजार ने उसके अगेंस्ट। सो यही रीज़न है कि आज Nifty जो है हाई ऑन हाई हमें पच्चीस हज़ार के आसपास देखने को मिला पिछले हफ्ते। तो चौबीस हज़ार आठ सौ पचास के आसपास का Nifty का लाइफ टाइम हाई टेस्ट हुआ। अभी मार्केट जो है थोड़ा सा थम गया है, चौबीस पाँच सौ चालीस की क्लोजिंग दी, आठ सौ साढ़े आठ सौ का बाजार लगा के तीन सौ पॉइंट की गिरावट दी बाजार ने, डेढ़ टका नीचे गिरा। और आज बाजार में थोड़ा और नीचे क्लोजिंग दिया, तो जो कि इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में अभी Sell On Rise का ही स्ट्रेटेजी बेस्ट रहेगा, right. So this is all about Nifty. Now come to the bank Nifty. मैं टोटली बात कर रहा हूं टेक्निकल्स पे, यहाँ पे हम लोग कुछ डेटास नहीं ले रहे हैं, हम लोग सिर्फ चार्ट्स को रीड, रीड आउट कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ से हमें क्या पहचान मिल रही है मार्केट की, राइट। अब चलते हैं bank Nifty पे। Bank Nifty में जब Nifty ऊपर की तरफ जा रहा था तो bank Nifty में इतना जोश नहीं दिखाई दे रहा था, लेकिन अभी रिसेंटली अगर आप देखें तो bank Nifty में एक शानदार जोश जो है, बहुत ही शानदार यहाँ पे बाउंस बैक देखने को मिला bank Nifty में। चैनल में काम किया काफ़ी लंबे समय तक और चैनल में काम करने के बाद यहाँ पे एक शानदार ब्रेकआउट दिया मार्केट ने। लेकिन, लेकिन अभी का मार्केट क्या है, अभी का मार्केट अगर आप देखें ध्यान से तो अभी भी ये साइडवेज ट्रेंड में रुक गया है ये मार्केट जाकर के, और करीबन बावन हजार के आसपास की एक बढ़िया सपोर्ट लेवल bank Nifty दिखा रहा है यहाँ पे। सो बावन हजार के नीचे bank Nifty अभी जाएगा तो वहां से एक छोटा सा रिकवरी पुल बैक देखने को मिल सकता है करीबन बावन हज़ार आठ सौ, बावन हज़ार साढ़े सात सौ तक का। ये पुल बैक अगर आप देखें तो आज भी दिया मार्केट ने, राइट। ये देखिए आज भी किस तरीके से पुल बैक दिया मार्केट ने, यहाँ पे हम देख सकते हैं क्लियरली। ये पहला पुल बैक था जो कि ग्यारह जुलाई को आया, आज से करीबन दस दिन पहले। लेकिन अब देखिए सेकंड पुल बैक यहाँ से मार्केट ने दिखा दिया। अब अगर आप कल का Nifty का देखेंगे तो कल आपको Nifty bank Nifty का चार्ट शानदार हो सकता है ग्रीन में ही देखने को मिले और एक बढ़िया पुल बैक आपको जर्नी कल दिखाई देगी बावन हज़ार सात सौ, बावन हज़ार साढ़े सात सौ के आसपास की जर्नी मार्केट में आपको दिखाई देगी bank Nifty में। सो दोस्तों, bank Nifty is about buy on dip, उसमें कोई डाउट नहीं है, and Nifty is about sell on rise. So मैं यहाँ पे नॉमिनेट कर देता हूँ कि bank Nifty में आप Buy On Dip का मंत्रा लेके अभी चल सकते हैं जब तक कोई बड़ा करेक्शन का कैंडल यहाँ पे फॉर्म होता हुआ ना दिखाई दे। So till the time, next time हम लोग फिर से बात करेंगे Nifty bank Nifty के बारे में।
और कल नज़र रहेगी बजट के ऊपर 23 जुलाई, देखते हैं बजट में क्या चेंजेस आते हैं, बजट क्या चेंजेस लेके आता है इकोनॉमी के लिए और कॉर्पोरेट टैक्सेस के लिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है देखना। सो दोस्तों, till the time, thank you so much, keep learning, keep watching my videos and keep sharing.